बाहर से क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट ऐसे ये मूंग दाल पकौड़े बन के तैयार हो चुके हैं। Hi friends, welcome to Suvarna's recipes. आज हम छिलके वाली मूंग दाल से मूंग दाल पकोड़े बनाएँगे तो ये खाने में बहुत ही टेस्टी और बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। तो चलिए फिर इसे बनाना हम शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक कटोरी छिलके वाली मूंग दाल ली है, वन फोर्थ कटोरी पीली मूंग दाल ली है। अगर आपको छिलके वाली मूंग दाल पसंद नहीं है तो आप सिर्फ यहाँ पे पीली मूंग दाल भी यूज़ कर सकते हो। अब इसे पानी से अच्छे से धो करके लेना है, तो इसे मैं धो लेती हूँ। इसे मैंने अच्छे से धो करके इसमें पानी डाला है। इसे अब हम चार घंटे के लिए भीगने के लिए छोड़ देते हैं। चार घंटे हो गए हैं, दाल अच्छे से भीग गई है। अब इसमें से पानी पूरा निकालना है और ये दाल हम मिक्सी के जार में निकालेंगे। और इसके लिए मैंने यहाँ पे एक बड़ा प्याज बारीक काट लिया है, थोड़ा सा हरा धनिया लिया है, चुटकी भर हींग चाहिए हमें, एक छोटा टुकड़ा अदरक का चाहिए, लाल मिर्च मैंने ली है, आप यहाँ पे हरी मिर्च ले सकते हो। और मिर्च आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। एक चम्मच धनिया और आधा चम्मच जीरा लिया है जिसे हमने क्रश करना है। दाल पीसते वक्त हमें ये अदरक और मिर्ची उसमें डालनी है। यहाँ पे मैंने चावल का आटा लिया है, इससे हमारे पकौड़े बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे। दाल में हमें अदरक और मिर्ची डाल के इसे पीसना है। पानी हमें बिल्कुल यूज़ नहीं करना है। अगर ज़रूरत पड़ती है तो एक से दो चम्मच पानी डाल के दरदरा हमें ये पीस लेना है। तो ये देखिए, इसे मैंने पीस लिया है। इसे एक बाउल में निकालेंगे। इसमें दरदरा कूटा हुआ धनिया और ज़ीरा डालेंगे। चुटकी भर हमें हींग डालनी है। एक छोटा चम्मच मैं यहाँ पे नमक डाल रही हूँ, नमक अपने हिसाब से डाल सकते हो। और इसे हमें अच्छे से मिलाना है और दो से तीन मिनट के लिए इसे अच्छे से फेंट लेना है। फेंटने से ये बैटर बहुत ही हल्का हो जाएगा, जिससे हमारे पकौड़े बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे। तो ये देखिए, अच्छे से मैंने फेंट लिया है, बिल्कुल फ्लफ़ी है, बैटर हो गया है। अब हम इसमें चावल का आटा डालेंगे। यहाँ पे मैं एक चम्मच चावल का आटा डाल रही हूँ। अगर आपको पकौड़े ज़्यादा क्रिस्पी चाहिए तो आप दो चम्मच भी डाल सकते हो। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप यहाँ पे कॉर्नफ्लावर का यूज़ कर सकते हो। इसे भी हम अच्छे से मिलाएंगे। इसके बाद हम इसमें हरा धनिया डालेंगे, कटा हुआ प्याज डालेंगे। इसे भी हमें अच्छे से मिलाना है। बैटर बहुत पतला नहीं करना है। अगर आपको ज़्यादा थिक लगता है तो एक से दो चम्मच आप पानी इसमें डाल सकते हो। तो ये देखिए, इस तरह का बैटर हमें बनाना है। ये बैटर हमारा अच्छे से तैयार हो गया है। मैंने तेल गरम करने के लिए रख दिया था। तेल अच्छे से गर्म हो जाने पर हमें ये पकोड़े तेल में इस तरह से छोड़ने हैं। मैं यहाँ पे हाथ से छोड़ रही हूँ, आप चम्मच से भी छोड़ सकते हो। और यहाँ पे मैं छोटे पकोड़े बना रही हूँ, आप बड़े साइज़ के भी बना सकते हो।
तो एक साइड हो गई है तो इसकी साइड में बदल रही हूँ और दोनों साइड से हमें ये पकौड़े अच्छे से तलना है। पकौड़े डालते वक्त हमें गैस हाई रखनी है और पकौड़े डालने के बाद हमें गैस जो है मीडियम रखनी है और ये सारे पकौड़े हमें मीडियम गैस पर अच्छे से तलने हैं। दोनों साइड से हमें ये अच्छे से तलना है और इसका कलर देखिए बहुत ही बढ़िया आ गया है। दोनों साइड से ये अच्छे से हो गए हैं। तो ये पकौड़े हमारे बिल्कुल तैयार है। अब इसे हम निकालेंगे। ये देखिए, ये पकौड़े बाहर से बहुत ही क्रिस्पी लग रहे हैं और ये मैं सारे निकाल रही हूँ। इसी तरह से बाकी पकौड़े बना लेते हैं। ये सारे पकौड़े बना करके मैंने टमाटर की चटनी के साथ सर्व किए हैं। आप यहाँ पे पुदीने की चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हो या फिर चाय के साथ इसे एंजॉय कर सकते हो। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। और ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।